नमस्कार दोस्तों तो स्वाकत है मेरे चैनल पर और एक नए ब्लॉग पर तो मैं आपको ले आया हूँ गोहाटी के एक नए फुल के निर्माण हो रहा है और बहुत ही बढ़िया फ्लाइवर बना है जैसा कि ब्रह्मपुत्र नदी का नाम ब्रह्मा जी के नाम से रखा हुआ है वह उसी के साइड में बहुत बढ़िया फ्लाइवर बना हुआ है साउथ गोहाटी और नौर्थ गोहाटी को कनेक्टिविटी के लिए एक पुल है लेकिन बहुत दूर है सहर के साइड में तो सहर के बीचों बीच में यह बनाया जा रहा है तो चलिए दिखाते हैं युचि मार्केट चादिक आपको दिखांगा candy के फास यह ब्रज पर्यक्ति मार्केट पास जाके उतर था और उससे आगे पढ़ता है वो फेरी जलती है और उससे आगे पढ़ता है नेहृ आर्थ पार्क है और ब्रम्हेद्र रीवर फ्रंट है और रोप वे है और उसके आगे बोहाटी फ्लैटनी टोरियम है फिर होते हुए हम लोग चांद वारी तक चलेंगे तो पूरा रास्ता कवर करेंगे प्लीज लाइक सेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज यह देखिए दोस्तों सामने कामाख्या मंदिर के गेट पड़त इतनी कड़ी धूप में हम लोगों के लिए और यह नया फ्लाई ओवर है और पूरे यह जो है ब्रह्मपुत्र नदी के उपर से बनाया गया है इसको तो चलिए आप लोगों को यह नया और अभी जो बन रहा है यह इस गोहाटी से और आई-ई-टी पढ़ता है उस गोहाट करते हुए गवर्मेंट इसको बनाया है कि हां दोस्तों यह देख रहा है सामने यह जो पहाड़ी है जूम करके मैं दिखा रहा हूं इसी के ऊपर में देख पा रहे हो तो इसी पर कामाख्या मंदिर है और यह देखिए बड़ा ही मनोरम द्रिस्य साम का समय है और यह सूर्य के देवता विलुप्त हो रहे हैं इस वक्त साम के पांच बजे हैं तो गर्मी का समय है धूप तो है ही और बहुत बढ़िया स्लाइव और बना है यह देखिए साउथ गोहाटी से नौर्थ गोहाटी की कनेक्टिविटी को जोड़ने के लिए यह बनाया जा रहा है पुल एक है जो कि बहुत दूर है कि यह देखिए लोग सेल्फी ले रहा है फोटो सेशन भी चल रहा है यह देख रहा है दोस्तों यह बहुत बढ़िया तरीके से बनाया जा रहा है यह जो फ्लाइवर बना है यह देखिए कितनी चौड़ा फ्लाइवर है यह जाने का है और जो इसके बगल में आने जाने का नीचे था उसको खाली आने का कर दिया इसको खाली जाने का वन वे ट्राफिक कर दिया है जिससे की दिक्कत ना हो यह देखिए बच्चा यहां पर इंजॉय करने आया पापा के साथ कैसा लग रहा है बढ़िया लग रहा है अच्छी बात है यह देखिए इसके अपोजिट में है यह साउथ कोहाटी का द्रिश्य है जैसे जैसे साम बढ़ती जा रही है लोगों का जबावरा बढ़ता जाता है और लोग बढ़ते जाते हैं सेलफी लेना या घुमना लाइटिंग की विवेवस्था है सब जाए कि यह देखिए दोस्तों कि अभी काम चल रहा है अभी पूरा नहीं हुआ है कि यह देखिए दोस्तों अभी कनेक्टिविटी के लिए काम चल रहा है और बहुत ही मजदूर भाई हम लोगों की सुविधा के लिए दिन दात मेहनत करते हैं इन लोगों की तन्खा विशेश रूप से बढ़ाई जानी चाहिए इस पर कवर्मेंट को ध्यान देना चाहिए कि देख रहा हैं यह देखिए दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहा होंगे लेफ्ट साइड से तो हो जाएगा इधर से जाने का और इधर से आने का ऐसे करके सहर में इंट्री होगी और बहुत ही बढ़ियां तरीके से बनाया जा रहा है हा दोस्तों यह देखिए मोहAh देख रही है इसके पीछे में एक आपको आइलेंट दीक करह होगा तो यह Apollo ऐसीया का सबसे छोटा रिवार आइलेंड है आइवटन को इसका लिंक मैंने दीया हुआ इसका वीडियो बनाया हुआ है और दुनिया का सबसे छोटा यह हो गया और माजली भी आसाम में ही रिवार आइलेंड वो बड़ा आइलेंड है तो आप लोग देखिए और यहीं पास फौजी भाईयों की गाड़ी खराब हो गई है तो इस टेपनीद लगा के यह चेंज हो है तो चलिए आगे चलते हैं यह दोस्तों देखिए वह सामने जाने का है यह इसी बस निकल गई वह सामने जाने का है वह उस पुराना था आने जाने का पास और यह अब सिर्फ आने का हो गया है यह प्रमफुत्र यूवर की उपर से साइट से बना हुआ है यह सिर्फ आने अधिये देखिए हम लोग चल रहे हैं हैं कि यह फैंसी मार्केट के सामने से हम लोग जा रहे आ और यहीं पर यह उमानन्दा काट के लिए जाते हैं यहीं से फैरी मिलती है कि यह देखिए नई फैरी की तैयारी हो रही है कि देखिए पूरा कि यही है ओमानन्दा घाड़ कि यह देखिए कि इधर एक मंदिर भी है कि यह देखिए अंबर बस में चल रहे हैं कि यह देखिए इस्टार्बक्स कॉफी है कि यह ब्रह्म्य पुत्र रीवर फ्रंट पार्क बनाया है गौर्मेंट नया है इसका आई बटन पर लिंक देदूंगा देखिएगा कि आई बटन पर देखिए कि यह देखिए रोप वे है इसका रोप वे पर आई बटन पर देखिए लिंक है इसका पूरा ब्लॉक बना हुआ है देखिए आप लोग इंजॉय कीजिए कि यह देखिए डिक्सिली कंपाउंड है यह साब कोठी है और चीफ जस्टिट रेजिटेंस है और हम लोग निकल नहीं है इस वक्त गौहाटी के हाई कोट के पास से यह देखिए हाई कोट का पूरा परिसार है प्रेंट में प्रेंट में कर दोल सब्सक्राइब हुआ हिए यह देखिए प्लेग्राउंड बच्चे खेल रहा हैं क्रिकेट यहां क्रिकेट का कुछ ज्यादा ही क्रेज है आसान के अंदर लेकिन प्लेयर नहीं निकलते हैं यह चौरहा गोहाटी क्लब का चौरहा है यह बस है जालुख बारी से नारंगी बस नमबर थर्टी एट यह बस्ते हैं यह बस्ते हैं यह बस्ते हैं यह देखिए यह सीर पोख्री चौरहा है जो हम लोग यह खड़े होंगे और यह पैंटालों सूरूम भी आप़ जिल पोख्री चौरहा नारं से हो AIDS में आरं से हो CARS2 चौरहा है ओ महरस्रक्ती महरण उच्चैनी विद्या मंदेऱ स्कूल कि अब आप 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 यह देखिया खादी इंडिया है कि अब आप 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 यह देखिए यह चांद मारी चौराहा है और इसी के वहाएं साइड में होते हुए उपर कुल है और उसे होते हुए सिटी सेंटर के लिए है निकल जाता उदरी जू है मरे आप सान इघ कि यह देखिए चांद मारी से नून माटी तक का फ्लाई ओबर की तयाई चल लही है उम्मीद है इलेक्शन के खतम होते होते पूरा होई जाए कि यह देखिए इलेक्शन का टाइम है काम स्टेजी पर है कि सरकार किसी की भी हो सबका यही हाल है इलेक्शन के टाइम ही जो राता है कि अब यह देखिए यह चली जा रही है पहरेदारी किये हुए क्या जी क्या बात है कहां की तयारी है हां कहां की तयारी है जवाब नहीं है क्या है हुए जी करे लाजव बोस्याम है